गाइस C++ में आज देखने वाले हैं हम लोग इनिशियलाइजेशन सेक्शन। अब ये इनिशियलाइजेशन सेक्शन क्या होता है, कंस्ट्रक्टर फंक्शन के अंदर इनिशियलाइजेशन लिस्ट क्या होती है, इसका नाम ही सिर्फ डरावना है, इस बात की तो गारंटी कागज़ पर लिख के मैं दे रहा हूँ, और है बिल्कुल सिंपल सी चीज़। इनफैक्ट ये सिंटैक्स है छोटा सा, जो कि आप लोगों को मदद करता है आप लोगों के जो कंस्ट्रक्टर के अंदर वेरिएबल इनिशियलाइज करने हैं आपको, तो उसमें। अब इस बात का क्या मतलब हुआ गाइस, अगर आप लोगों ने अभी तक ये प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है तो यार इसको जल्दी से एक्सेस कर लेना, क्योंकि ये वो जगह है जहाँ पर सारे के सारे वीडियोस मैंने स्टेप बाय स्टेप डाले हुए हैं। अगर आप लोगों ने मिस कर दिए वीडियोस तो डेफिनेटली आप लोगों को जो है आधी स्टोरी ही पता चलेगी, पूरी स्टोरी C++ की पूरी कहानी शुरू से देखने के लिए आप लोग को ये प्लेलिस्ट यहाँ क्लिक करके बुकमार्क और यहाँ क्लिक करके सेव करनी पड़ेगी। हैविंग सेड that, मैं आ जाऊँगा यहाँ पर अपने इसमें क्या बोलते हैं विजुअल स्टूडियो कोड में। अब यहाँ पर काफ़ी चीज़ें हम लोगों ने देखी थी। अब मैं यहाँ पर जल्दी से फोर्टी नाइन्थ वीडियो बना लूँगा, cute forty nine dot C P P बना लूँगा। तो मैं बना लेता हूँ यहाँ पर ट्यूट forty nine dot C P P में मैं अपनी बॉयलर प्लेट कोड लगा दूंगा। अब ये बॉयलर प्लेट कोड ये कैसे आ रहा है, इतनी जल्दी से मैंने कैसे टाइप कर दिया, ये सब कोर्स में बता रखा है मैंने ऑलरेडी। अभी यहाँ पर इस पॉइंट पे क्या करूँगा मैं, इस पॉइंट पर आप लोगों को बताता हूँ इनिशियलाइजेशन लिस्ट क्या होती है और इनिशियलाइजेशन सेक्शन क्या होता है। देखो पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से हम लोग एक कंस्ट्रक्टर को इनिशियलाइज कर सकते हैं, अलग-अलग तरीके हम लोगों ने देखे थे। हमने कहा था कि जब कोई क्लास डिराइव हो रही है तो फिर ऊपर उसको कॉल करके बेस क्लास को कैसे हम लोगों को कंस्ट्रक्टर को बेस क्लास के कॉल करना है विद रिक्वायर्ड पैरामीटर्स, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सबसे पहले तो एक कमेंट लगा लूँगा बिल्कुल इस तरह से ऐसे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करूँगा मैं, अंदर कुछ भी लिखूँगा तो वो एक कमेंट होगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्लास ऑब्जेक्ट्स को इनिशियलाइज करने के लिए आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग इनिशियलाइजेशन लिस्ट लगा सकते हो कंस्ट्रक्टर के अंदर। तो इसका सिंटेक्स क्या होता है, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ सिंटेक्स फॉर इनिशियलाइजेशन लिस्ट। अब ये इनिशियलाइजेशन लिस्ट इन कंस्ट्रक्टर, इसमें क्या होता है कि आप लोग मान लो कंस्ट्रक्टर लिख रहे हो और आर्ग्यूमेंट्स दे रहे हो, आर्ग्यूमेंट लिस्ट लिख देता हूँ उसको मैं, और उसके बाद यहाँ पर आता है इनिशियलाइजेशन सेक्शन, ठीक है। और एक बार ये आ गया, फिर उसके बाद यहाँ पे असाइनमेंट प्लस अदर कोड, बाकी जो कोड लिखना है आपको, असाइनमेंट करना है, वो सारे काम आप लोग यहाँ पर करते हो, ठीक है। तो यहाँ पर जो ये हिस्सा है ये है इनिशियलाइजेशन सेक्शन। तो इसकी मदद से आप लोग इनिशियलाइजेशन कर सकते हो। कैसे कर सकते हो, देखो यहाँ पर ये जो सेक्शन है असाइनमेंट वगैरह आप लोगों को करना है, ये तो बॉडी ऑफ द कंस्ट्रक्टर है जो कि आप लोगों ने पहले देख रखा है, ये आप लोग को पता है क्या होता है, ठीक है। तो इसके अंदर अगर आप लोगों को कोई और भी काम करने हैं, इधर उधर से कोई यूटिलिटी फंक्शन वगैरह कॉल करने हैं, वो आप कर सकते हो।
ठीक है। कोलन के बाद वाला जो हिस्सा है ये वाला, इसको कहते हैं इनिशियलाइजेशन सेक्शन, और इसको क्विकली इनिशियल वैल्यूज असाइन करने के लिए इस्तेमाल में लिया जाता है, ठीक है। तो इसको कैसे इस्तेमाल किया जाता है, चलो यार एक एग्जाम्पल के थ्रू जो है वो समझ लेते हैं। तो मान लो मेरे पास एक क्लास है जिसका नाम है टेस्ट, ठीक है, इस क्लास का नाम टेस्ट है। मान लो इसमें इंट ए और इंट बी है, ठीक है, और मैंने यहाँ पर पब्लिक में इसका जो कंस्ट्रक्टर है वो लगा दिया कुछ इस तरह से। अब मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ इंट आई इंट जे, और मैं चाहता हूँ कि मैं जो ए की वैल्यू है उसको आई कर दूँ, बी की वैल्यू को जे कर दूँ। तो मैं इसको कुछ इस तरह से कर सकता हूँ। मैं यहाँ पर कुछ ऐसे ए को एक फंक्शन की तरह लिख सकता हूँ ऐसे, और कॉमा लगा के बी को लिख सकता हूँ यहाँ पर ऐसे, ठीक है। ये मैंने अगर कर दिया तो ए की जगह आ जाएगा आई, ए की वैल्यू में आ जाएगा आई और बी की वैल्यू में आ जाएगा जे, ठीक है। मैं प्रोग्राम नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि मैं थोड़ा सा समझाने की कोशिश कर रहा हूँ अभी, और ये मैंने एक तरह से प्रोग्राम ही लिखा है, इसको नीचे कॉपी पेस्ट करके आप रन तो कर ही लोगे, देखेंगे आगे एग्जाम्पल भी, अच्छा वाला एग्जाम्पल देखेंगे। तो यहाँ पर देखो ए आई और बी जे मैंने लिखा, तो क्या होगा कि आई की वैल्यू जो है, मान लो आई अगर तीन है तो ए में आ जाएगी, और जे में मान लो चार है तो वो बी में आ जाएगी, ठीक है। और उसके बाद अपनी बॉडी जो कंस्ट्रक्टर की है वो यहाँ पर लिखो, कंस्ट्रक्टर की बॉडी आराम से लिखो। और हाँ, क्लास में जब लिख रहे हो कोड तो सेमी कॉलन लगाना मत भूलना। और बाकी जो आपका जो मेन कोड है वो तो चल ही जाएगा। तो बेसिकली अगर आप इस कोड को अगर मैं आपको चला के दिखाऊं, कॉपी करके यहाँ पर नीचे लेकर आऊँ, और अगर मैं इसको चला कर दिखाऊँ आप लोगों को, एक कंस्ट्रक्टर बॉडी हटा लेता हूँ, मैं इसकी जगह एक सी आउट लगा देता हूँ, कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूटेड लिख देता हूँ, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूटेड लिख दिया है। बड़ा सिंपल सा प्रोग्राम बनाया, थोड़ा सा इसको फेयर एंड लवली लगा देता हूँ, खूबसूरत कर देता हूँ उसको थोड़ा सा, ठीक है। चलो हाँ, अब थोड़ा सा अच्छा दिख रहा है। राइट क्लिक करके वैसे फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर लोगे, उसमें भी कोई नुकसान नहीं है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर लिखूँगा टेस्ट टी, और मैं यहाँ पर लिख दूँगा जो टी है, मैं यहाँ पर ऐसे लिखता हूँ इसको फोर और सिक्स कर देता हूँ। और उसके बाद मैं क्या करूँगा, मैं इनको ज़रा पब्लिक ही बना देता हूँ यार, ए और बी को, क्योंकि अगर मैंने पब्लिक बनाया, या फिर एक काम करता हूँ कंस्ट्रक्टर के अंदर मैं एक काम करता हूँ, वैल्यू लिख देता हूँ उनकी, ठीक है। वैल्यू ऑफ ए इज ए और वैल्यू ऑफ बी is B हो जाएगा, ठीक है। तो इसको अगर मैं रन करूँ, इसको रन कर रहा हूँ अभी मैं, और आप लोग देखो कंस्ट्रक्टर एग्जीक्यूटेड। अब यहाँ पर देखो मैंने एंडल नहीं लगाए, एंडल तभी कहता हूँ लगा लिया करो, लगा लिया करो, लगा लिया करो, इसलिए बार बार बोलता हूँ मैं, रो रो के एंडल लगा लिया करो।
इनफैक्ट एंडल ही हमारी फेयर एंड लवली है, असली फेयर एंड लवली एंडल ही है, उसी से सबसे खूबसूरत बनता है प्रोग्राम। तो देखो constructor executed, value of A is four, value of B is six. तो इस तरह का सिंटेक्स जो है वो आपका सपोर्ट किया जाता है। तो आप ए की जगह अगर लाना चाहते हो आई को तो आप ए आई लिख सकते हो, आप कंस्ट्रक्टर बॉडी में A is equal to I भी लिख सकते हो, आप ये भी कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग जो है इनिशियलाइज कर सकते हो और बड़े आराम से ये सिंटेक्स जो है काम करेगा। अब अगर मान लो मैं बी को आई प्लस जे के बराबर करना चाहता हूँ तो मैं इनको ना कमेंट आउट करता जाऊँगा, अलग अलग सिनेरियो आपको दिखाता जाऊँगा। अगर मैं बी को आई प्लस जे कर दूँ, मैं आप लोगों से सवाल पूछता हूँ, क्या ये रन होगा? मुझे बताओ कमेंट में, रन होगा कि नहीं होगा, एरर थ्रो करेगा, क्या होगा? तो आप लोग कहोगे कि यार आई जे की वैल्यू उपलब्ध है, रन होगा, और आप बिल्कुल सही भी हो गए यार, रन क्यों नहीं होगा। तो ये तो बहुत ही सिंपल यूज़ केस है। तो बी की वैल्यू आई प्लस जे कर दी, छः और चार दस होता है। देखो छः यहाँ पर मैंने दिया था ना, छः और चार तो दस आ गया, बी की वैल्यू दस हो गई, आई प्लस जे, बहुत ही सिंपल सा यूज़ केस था। चलो यार ये तो बहुत सिंपल था, ये तो मैंने एकदम सिर्फ एक जिसे बोलते हैं स्टंट मारा था, ठीक है, एक पब्लिसिटी स्टंट मारा था अपने C प्लस प्लस प्रोग्राम में आप लोगों को ऐसे ही गलत करवाने के लिए। अब मैं यहाँ पर जो लिखने वाला हूँ उसको देखना ध्यान से। तो एक थोड़ा सिंपल ले लेते हैं और ये भी बहुत ही एक तरह से आपको मजाक ही लगेगा, कहोगे यार ये क्या मजाक करवा रही है भाई, तो चल ही जाएगा यार, टू इंटू जे, हाँ चल जाएगा, ठीक है, ये भी चला के देख लेते हैं यार, कोई वो बात नहीं है। छः दूनी बारह होता है, बारह आ गया, ए में चार आ गया, चार कॉमा छः मैंने दिया था आई और जे की वैल्यू, ठीक है, चलो ये भी चल जाएगा, कोई नहीं। अब यहाँ पर अगर मैं कह दूँ कि मैं यूज़ करना चाहता हूँ ए की वैल्यू यहाँ पर, हाँ अब ट्रिकी हो जाती हैं चीज़ें। अगर मैं ऐसे कर दूँ, मैं कहूँ कि यार बी को इनिशियलाइज करो ए प्लस जे से, तो आप कहोगे कि यार ये तो खुद वैल्यू ले रहा है आई से, तो क्या इसको यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर? तो मैंने आप लोगों को सबसे पहली बात तो एक नया सिंटेक्स बताया यहाँ पर, और नया सिंटेक्स बताकर मैंने इसी इनिशियलाइज्ड वेरिएबल को यूज़ कर लिया दूसरे वेरिएबल को इनिशियलाइज करने में। क्या करने में? दूसरे वेरिएबल को इनिशियलाइज करने में। तो यहाँ पे आपको लग सकता है कि यार ये थोड़ा सा मतलब पंगा पड़ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये रन कर जाएगा क्योंकि ए की वैल्यू यहाँ पर अवेलेबल होगी। तो आप लोग कहोगे यार चलो ठीक है, ए की वैल्यू अवेलेबल हो गया, तो ए, ए की वैल्यू चार है और जे की वैल्यू छः है, तो चार प्लस छः दस होता है ना। ऑब्वियसली हमारा जो प्रोग्राम है वो सक्सेसफुली कंपाइल एंड एग्जीक्यूट हो गया, ठीक है। चलो जी बढ़िया। अब अगर यहाँ पर मैं क्या करूँ कि ए में इस्तेमाल करूँ बी की वैल्यू और बी को पहले लिख दूँ, चलो जी बी को पहले भी लिख दिया मैंने, यहाँ कॉमा लगा लेता हूँ, और मैं अब यहाँ पर लिख रहा हूँ आई प्लस बी, ठीक है, और यहाँ पर हटा देता हूँ इसको। तो ये एक मिनट मुझे ज़रा ना एक काम और करना था यार, मैंने ना क्या कर दिया, मुझे थोड़ा सा इसको कंट्रोल डी करके आप लोग को देना भी होता है ना कोड यार, वो भी मुझे ध्यान रखना चाहिए। तो अगर मैं ऐसे कर दूं, मैं कहूँ कि यार देखो ऐसा है जो बी है उसको तो जे ही रहने दो, बी तो जे के बराबर रहेगा, लेकिन ए हो जाए आई प्लस बी के बराबर, यानी कि बी की वैल्यू अब मैं यूज़ करना चाहता हूँ ए में, तो क्या मैं ये कर पाऊँगा? देखते जाओ, यहाँ पर शौक लगने वाला है अभी हम लोगों को।
ये क्या हो गया? आप कहोगे यार ये क्या है, गार्बेज वैल्यू। कहोगे ए की वैल्यू ऐसी क्यों आ रही है? देखो मैं इसको रन करूं अगर, एरर भी नहीं आया, शौक मिला, ये क्या है? अब देखो यहाँ पर गलती क्या हुई है, गलती क्या है? पहले तो रन हो गया था, ये वाली लाइन तो बहुत प्यार से रन हुई थी, ये क्यों नहीं हो रही है? हमने ऑर्डर क्या रखा है, देखो ए को पहले हमने डिक्लेयर किया है, हमने ए को पहले डिक्लेयर किया है, बाद में हम लोगों ने बी को डिक्लेयर किया है, ठीक है। यहाँ पर तो जो चीज़ पहले डिक्लेयर होती है वो पहले इनिशियलाइज होती है, ठीक है। मैंने पहले भी बताया आप लोगों को ये बात, और इसीलिए यहाँ पर हमको जो है ये प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ red flag, this will create problems, ठीक है। तो ये प्रॉब्लम क्रिएट करेगा because A is, A will be initialize first, क्योंकि ए पहले इनिशियलाइज होगा। और ए क्यों पहले इनिशियलाइज होगा? क्योंकि ए को यहां पर पहले लिखा गया है, तो जिसको पहले लिखोगे वो पहले इनिशियलाइज होगा। तो इसीलिए अब यही लाइन जो है सक्सेसफुली कंपाइल हो जाएगी। मैं आपको करके दिखाता हूँ एक चीज़। कंपाइल तो पहले भी हो रही थी बाय द वे, लेकिन डिजायर्ड आउटपुट हमको नहीं मिल रहा था। मैं भी रन करूँ तो नहीं मिलेगा डिजायर्ड आउटपुट। देखो ये मिल रहा है फोर टू समथिंग, पता नहीं क्या है गार्बेज वैल्यू। लेकिन अगर मैं बी को ऊपर लिख दूँ, ऐसे कर दूँ, देखो बी को मैंने ऊपर कर दिया, अब यहाँ पर जो है मुझे वैल्यू मिल जाएगी मेरी पसंद की, मतलब जो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ वो मुझे यहाँ पर मिल जाएगा। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि बी पहले लिखा था तो बी की वैल्यू पहले इनिशियलाइज हो रही है, इसको मिल गया जे बी को, इसने अपने आप को कर लिया जे के बराबर, यानी छः कर लिया इसने बी ने अपने आप को। फिर ए को चाहिए बी की वैल्यू जो कि उपलब्ध थी, बी की वैल्यू क्या थी, छः थी, और छः और चार दस होता है, तो इसने ए में दस डाल दिया, ठीक है। लेकिन मैं वापस से ए को ऊपर कर दूंगा, अभी मैं सिर्फ आपको दिखाना चाहता था और कि ये रन करेगा तभी जब आप लेकर आओगे बी को ऊपर, यानी कि बी को पहले आप लोग इनिशियलाइज और डिक्लेयर करवाना चाहते हो तो आप लोगों को एक बी को ऊपर लिखना पड़ेगा अगर बी को पहले करवाना चाहते हो, और ए को ऊपर करना पड़ेगा अगर ए को पहले करवाना चाहते हो आप इनिशियलाइज और डिक्लेयर, ठीक है। सो आई होप कि ये चीज़ आप लोगों को क्लियर हो गई होगी। अब बहुत तरह के सिंटेक्स हैं जो कि आप लोगों को मैं दिखाना चाहता हूँ, एक दो और दिखा देता हूँ। अगर हम कुछ इस तरह से लिखें test int I int J, और उसके बाद अगर मैं ऐसे लिख दूँ ए में आई दे दो, और उसके बाद मैं कंस्ट्रक्टर बॉडी के अंदर डाल दूँ बाकी चीज़ें, मैं अगर B is equal to J कर दूँ ऐसे, तो ये भी जो है सही है, ये, ये भी सिंटेक्स चलेगा। तो इसको रन करूँ अगर अभी मैं, तो देखो ए की वैल्यू चार आ गई, बी की छः आ गई, तो मैं अंदर भी डाल सकता हूँ बॉडी के, कंस्ट्रक्टर बॉडी के अंदर भी डाल सकता हूँ, जैसे पहले दिखाया था मैंने आप लोगों को। और not to mention, not to mention नॉट टू मेंशन मैं ये भी कर सकता हूँ, मुझे मेंशन करने की ज़रूरत ही नहीं है क्योंकि ये तो हम बात कर ही चुके हैं यार, इतनी दूर आ गए हैं Object Oriented Programming में, तो यहाँ पर तो आप लोगों को कोई आपत्ति होनी ही नहीं चाहिए ना, मैं ऐसे लिखूँगा कर तो। तो सिंटेक्स सिंटेक्स की बात है, कॉम्प्लेक्स जब हो जाती है क्लास से ज़्यादा तो कोई भी सिंटेक्स आप प्रीफर कर सकते हैं। और प्रोग्रामर जो है ये वाला सिंटेक्स जो कि इस वीडियो में बताया है मैंने आप लोगों को, जिसको इनिशियलाइजेशन सेक्शन से मैंने पुकारा है, इनिशियलाइजेशन सेक्शन को तब इस्तेमाल किया जाता है जब आपकी कंस्ट्रक्टर बॉडी बहुत कॉम्प्लेक्स होती है और आप चाहते हो कि भाई देखो जो मेरा कंस्ट्रक्टर है वहीं के वहीं उसकी वैल्यूज़ जो हैं वो इनिशियलाइज हो जाएँ, ठीक है। तो तब आप लोग यहाँ पर इस चीज़ को इंडिकेट करने के लिए कि भाई वहीं के वहीं आप वैल्यूज़ को जो है इनिशियलाइज करा दे रहे हो कंस्ट्रक्टर में, तो ये चीज़ इंडिकेट करने के लिए आप लोग इसको यहाँ पर इनिशियलाइजेशन सेक्शन में डाल देते हो। So I hope initialization section समझ में आ गया। पहली बात तो कोई ज़्यादा बड़ी रॉकेट साइंस थी ही नहीं, कुछ बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट था ही नहीं, बहुत सिंपल सी कहानी थी कि भाई अंदर लिख, अंदर लिख देते, इससे अच्छा हम क्या करें, ये ना करके हम ये भी कर सकते हैं, इस तरह से भी ए और बी की वैल्यू दे सकते हैं। इनिशियलाइजेशन सेक्शन कुछ नहीं है, ए और बी को यानी कि जो क्लास के डेटा मेंबर्स हैं उनको वैल्यू देने का एक तरीका है, उनको क्या है, वैल्यू देने का एक तरीका है, इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। तो ये सिर्फ वैल्यू देने का तरीका था, ठीक है। तो ये है हमारा इनिशियलाइजेशन सेक्शन, इसको इनिशियलाइजेशन लिस्ट भी बोलते हैं। तो आई होप कि आप लोग जो है इसको बहुत क्लियरली समझ गए होंगे। गाइस इस पॉइंट पर अगर आप लोगों ने ये प्लेलिस्ट एक्सेस नहीं करी है तो उसको ज़रूर कर लेना। मैं बार बार इसलिए बोलता हूँ कि मेरे पास कमेंट भी बार बार आते हैं, लोग बोलते हैं कि यार आपने ये नहीं बताया, आपने वो नहीं बताया, आपने ऐसे नहीं बताया, वैसे नहीं बताया, जबकि सारे के सारे वीडियोस मैंने उपलब्ध करा रखे होते हैं। फ्रेंड फंक्शन का एक कमेंट आया था परसों कि फ्रेंड फंक्शन मैंने नहीं बताया है और बहुत ज़रूरत है वीडियो की, तो मैंने ऑलरेडी बता रखा है, मैंने एग्जाम्पल्स के साथ बता रखा है और तीन तीन वीडियोज़ की कंटिन्यूएशन में बीस बीस मिनट के बना रखे हैं, एकदम पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर करके ऑप्टिमल पेस पे मैंने पढ़ा रखा है। और अगर किसी को लगता है कि मैं स्लो या तेज़ पढ़ाता हूँ, क्योंकि मेरे पास दोनों ही कमेंट आते हैं एकदम बैलेंस में कि मैं स्लो पढ़ाता हूँ या मैं तेज़ पढ़ाता हूँ, तो उन लोगों से रिक्वेस्ट ये है कि आप लोग यूट्यूब पर स्लो करके देख लो, तेज़ लग रहा है तो, और तेज़ लग, और अगर स्लो लग रहा है तो तेज़ करके देख लो। तो दोनों ही ऑप्शन जो है आपके पास उपलब्ध है। लेकिन भाई मेरी तो कोशिश ये रहती है कि मैं ऑप्टिमल पेस में पढ़ाऊँ, मुझे अच्छा एक्सपीरियंस है पढ़ाने का, तो मैं उस स्पीड में पढ़ाता हूँ जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को समझ में आए और आता भी है। तो आई होप कि स्पीड प्रॉब्लम नहीं हो रही होगी, लेकिन अगर हो रही है तो मुझे बता दिया करो कमेंट में। आपके कमेंट्स को मैं बहुत ज़्यादा सीरियसली लेता हूँ और उसके हिसाब से मैं एक्शन भी लूँगा अगर मुझे लगेगा कि यार हाँ मैं तेज़ पढ़ा रहा हूँ या स्लो पढ़ा रहा हूँ। सो गाइस अगर ये वीडियो आप लोगों ने लाइक नहीं करा है तो काइंडली प्लीज़ इस वीडियो को मेरे लिए लाइक कर देना। सिर्फ आप लोगों से एक लाइक मैं मांग रहा हूँ, अगर आप एक लाइक करोगे तो बहुत अच्छा लगता है, कॉन्फिडेंस बढ़ता है। इस तरह की वीडियोज़ आप लोगों के लिए मैं और ला पाऊँगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.